Hello my dear students, Magnet Brains के हिंदी चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपकी इंग्लिश टीचर प्राची वर्मा और आज हम शुरू करने वाले हैं हमारी unit 10 the great stone face 2 के summary को। हम इसकी रीडिंग कर चुके हैं, एक्सप्लेनेशन कर चुके हैं, वर्ड मीनिंग्स भी समझ चुके हैं और अब बारी है एक वन शॉट रिविजन करने की, ताकि आपको ये Chapter पूरी तरीके से समझ में आ जाए। और फिर हम करेंगे इसके ncert सॉल्यूशंस, जो कि हमारा आखिरी पड़ाव है, ना कि सिर्फ इस यूनिट का बल्कि इस पूरी किताब का। तो चलिए बिना वक्त ज़ाया करें हमारी summary को स्टार्ट करते हैं। पहले एक छोटा सा परिचय ले लेते हैं। The great stone face part 2 consist of a story which is a continuation of a previous chapter. सबसे पहली चीज़ तो यही है कि great stone face part 2 जो है वो इससे पहले वाला जो Chapter था अपना उसका कंटिन्यूएशन है, है ना, उसी को जारी रखा गया है। The great stone face part 1 का continuation. In this part we learn how Ernest grew up to be a wise man who would work for the betterment of the valley. हमने इस Chapter में क्या जाना है कि कैसे अर्नेस्ट बड़ा होके, बूढ़ा होकर एक बहुत बेहतर इंसान बनता है जो कि घाटी के लोगों के लिए भला करता है, भले का काम करता है। He finally met a poet who declared that Ernest was the actual look alike of the Great Stone Face. Ernest एक कवि से मिलता है जो कि ये डिक्लेयर कर देता है, जो कि ये साबित कर देता है एक तरीके से कि अर्नेस्ट ही ग्रेट स्टोन फेस का हमशक्ल है। इस Chapter में क्या होता है, this chapter is the final instalment of the story. ये जो पूरी कहानी है ग्रेट स्टोन फेस के बारे में, उस घाटी के बारे में, वहाँ के लोग के बारे में और अर्नेस्ट के बारे में, उसका ये फाइनल इंस्टॉलमेंट है, है ना, मतलब आखिरी हिस्सा है। In the second part, we learn that Ernest was still eagerly waiting the arrival of the man resembling the Great Stone Face. मतलब अभी तक अर्नेस्ट जो है बेसब्री से इंतजार कर रहा था उस व्यक्ति का जो कि ग्रेट स्टोन फेस के जैसा दिखने वाला होगा। Ernest didn't go out of the valley and continued to stay there. और अर्नेस्ट ने किसी प्रकार की खोज करने की कोशिश नहीं करी है, वो इंतज़ार कर रहा था। आप देख रहे हैं खोज और इंतज़ार में क्या अंतर होता है। खोजना का मतलब होता है आप किसी को ढूंढ रहे हैं, आप कोशिश करेंगे, यहाँ वहाँ जाएंगे, ढूंढेंगे, लेकिन इंतज़ार में आप वहीं रहते हैं क्योंकि आपको पता है कि वो इंसान यहाँ ज़रूर आएगा। He was a simple hearted man who became wiser as he grew. जैसे एज ही एज्ड, जैसे जैसे वो बूढ़े होते गए वैसे वैसे वो और ज़्यादा ही समझदार और बड़े विद्वान आदमी बनते गए। तो अर्नेस्ट के बारे में ये था कि इसमें हमको ये पता चलता है कि अर्नेस्ट अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं बेसब्री से, और अर्नेस्ट उस व्यक्ति को ढूंढने के लिए बाहर नहीं गए, उन्होंने इंतज़ार किया और जैसे जैसे वो बूढ़े होते गए वो और भी ज़्यादा समझदार और विद्वान होते गए।
Instead of leading a lavish lifestyle outside the valley, he stayed back and worked for the betterment of the people in the valley. मतलब पहले यहाँ कॉमा से पहले वाली लाइन का ये अर्थ हो जाएगा कि इसकी बजाय कि वो बाहर जाकर एक बहुत ही बढ़िया लाइफस्टाइल जीते, बहुत ही एक अच्छा जीवन जीते वैली के बाहर जाकर, उसके बजाय उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा मुझे मेरी घाटी के लिए ही अच्छा काम करना चाहिए। मतलब कि वो मतलब अपने जीवन में वो आगे ज़रूर बढ़ना चाहते थे, लेकिन ऐसे नहीं कि जहाँ उन्होंने पढ़ाई करी है, जहाँ उन्होंने अपना जीवन व्यतीत किया है, उस जगह को छोड़कर वो कहीं और चले जाएं और वहाँ जाके अपना एक सुखद जीवन जिएं। बल्कि उन्होंने क्या किया कि इस घाटी ने, इन लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया है, तो अब मैं यहाँ रह के इन्हीं की भलाई करना चाहता हूँ। Being humble and helpful in nature, वो बहुत ज़्यादा ही अच्छे व्यवहार के थे, बहुत ही ज़्यादा मददगार थे। His wisdom spread far and wide, उनकी जो सोच थी, उनकी जो समझदारी, उन, वो जो विद्वान जो उनकी थी विद्या, वो क्या हुई, स्प्रेड फार एंड वाइड, वो दूर दूर तक मशहूर हो गए इस चीज़ को लेके। Many people would come and meet him to seek his advice. बहुत सारे लोग आकर मिलते थे और उनसे जीवन का जो था सार, जीवन की शिक्षा, ज्ञान लेकर के जाते थे। तो घाटी के बाहर जाने की बजाय उन्होंने घाटी में रहना क्यों पसंद किया? ताकि वो लोगों का भला कर सकें और अपनी घाटी को एक बेहतर जगह बना सकें, है ना, उनको अच्छी सलाह दे सकें। और जैसे वो बहुत ही ज़्यादा विनम्र और मददगार किस्म के व्यक्ति थे, तो और उनकी जो ये विद्वानता थी, जो उनकी ये समझदारी थी, जो ज्ञान था उनका, उसके चर्चे दूर दूर तक होने लगे। बाहर से लोग आते थे, उनसे मिलते थे, उनका इंटरव्यू करते थे और तो और उनसे मदद लेके जाते थे, उनसे सलाह लेकर जाते थे कि ऐसी स्थिति में हम क्या करें। तो मतलब कि वो अब एक काउंसलर की तरह बन गए थे, उन्होंने इतने ज्ञानी हो गए थे। One summer day a poet arrived at Ernest's door holding a book in his hand. अब एक गर्मी की दोपहर में क्या हुआ, जब अर्नेस्ट खुद भी किताब पढ़ रहे थे तो एक पोएट जो था वो आया अर्नेस्ट के दरवाजे पर, ठीक है, और उनके हाथ में एक किताब थी। He requested Ernest to provide him shelter for a night, to which the latter happily agreed. मतलब पोएट ने क्या किया, अर्नेस्ट से बोला मुझे एक रात रुकने के लिए आश्रय चाहिए, तो आप क्या मुझे दे सकते हैं, क्या मैं आपके घर रुक सकता हूँ? तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, लैटर हैप्पीली अग्रीड का मतलब देखिए ही पहले आया है और अर्नेस्ट बाद में आया है। He requested Ernest to provide him, तो ये तो ही के लिए इस्तेमाल किया गया है, लेकिन इसी सेंटेंस में आगे है to which the latter replied. हम ऐसा भी कह सकते हैं टू विच अर्नेस्ट रिप्लाइड, लेकिन फिर वो अर्नेस्ट अर्नेस्ट सेंटेंस में दो दो बार रिपीट करना पड़ जाएगा, और इसीलिए तो हम प्रोनाउन का इस्तेमाल करते हैं, है ना, कि हमको नाउन को बार बार इस्तेमाल ना करना पड़े। तो यहाँ पर क्या किया है, लैटर, लैटर का मतलब होता है बाद में आने वाला।
To which the latter happily agreed. तो लैटर मतलब बाद में कौन आ रहा है, अर्नेस्ट आ रहा है सेंटेंस में, तो लैटर जो है वो अर्नेस्ट के लिए यूज हुआ है। तो लैटर जब भी ऐसे किसी सेंटेंस में यूज होता है, आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन से दो सब्जेक्ट यूज करे हैं सेंटेंस में सबसे पहले, और जो बाद में आने वाला सब्जेक्ट है ना उसके लिए लैटर इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो क्या किया उन्होंने, हामी भर दी, उन्होंने सहमति दी कि हाँ बिल्कुल आप मेरे घर पे एक रात के लिए रुक सकते हैं। The poet was surprised with Ernest hospitable behaviour and was pleased to meet a wise, gentle and kind man. Poet जो थे वो इतने ज़्यादा खुश हुए ये देख कर कि अर्नेस्ट का जो व्यवहार है वो कितना ज़्यादा मेहमान नवाजी वाला है, वो मेरी कितनी मेहमान नवाजी कर रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि मैंने इतना ज़्यादा जेंटल, वाइज और दयालु, मतलब इतना समझदार, इतना ज्ञानी, इतना सौम्य स्वभाव वाला और इतना दयालु व्यक्ति आज तक नहीं देखा था। तो हमने क्या देखा कि पोएट आए दोपहर में और अर्नेस्ट के पास आके उनके घर में आके बोलते हैं कि मुझे एक रात का बसेरा चाहिए, कि आप मैं आपके घर में रुक जाता हूँ। तो अर्नेस्ट ने कहा बिल्कुल आप रुक सकते हैं। खुशी खुशी उन्होंने मेहमान नवाजी करने के लिए उन्होंने सहमति दी अर्नेस्ट ने। और अर्नेस्ट की मेहमान नवाजी को देखकर पोएट बहुत खुश हुए, आश्चर्यचकित हुए, क्योंकि उन्होंने इतना ज़्यादा दयालु, बुद्धिमान और इतना सज्जन व्यक्ति आज तक अपने जीवन में नहीं देखा था। Ernest was delighted to meet the poet too. Delighted मतलब बहुत खुश होना। Ernest was delighted to meet the poet too and wondered if the poet resembled the great stone face. और अर्नेस्ट पोएट से मिलके इतने ज़्यादा खुश थे कि उनको ऐसा लगने लगा था कहीं पोएट ग्रेट स्टोन फेस की समानता तो नहीं है। He told the poet that throughout his life he had been eagerly waiting the prophecy regarding the great stone face to come true. अब देखिए ये सेंटेंस थोड़ा सा सुनने में अटपटा सा लग रहा है क्योंकि सेंटेंस की जो शब्दों की जो रखावट मतलब जमाना है, है ना, वो अरेंजमेंट है वो थोड़ी सी आगे पीछे हो गई है। लेकिन आपको समझने की ज़रूरत है कि आप जब सेंटेंस को आराम से पढ़ेंगे तो आपकी समझ में आ जाएगा कि उसको किस तरीके से कहा गया है कि he told the poet that throughout his life he had been eagerly awaiting the prophecy regarding the great stone face to come true. मतलब जो प्रोफेसी है किसके बारे में, अब आप इतना भी बोल सकते थे awaiting the prophecy to come true, कि आप भविष्यवाणी को का सच होने का इंतजार जीवन भर से कर रहा है अर्नेस्ट, वो ये बात पोएट को बताता है। लेकिन उन्होंने बीच में क्या किया है, प्रोफेसी के बारे में बताया है। किस बारे में है वो प्रोफेसी, ग्रेट स्टोन फेस के बारे में जो प्रोफेसी है उसके सच होने का इंतजार वो कर रहे हैं। तो वो इतने ज़्यादा जैसे पोएट अर्नेस्ट से मिलके खुश हुए थे, बिल्कुल उसी तरीके से अर्नेस्ट भी पोएट से मिलके बहुत खुश हुए। और पोएट जैसा एक बहुत ही सुलझा हुआ और इतना समझदार व्यक्ति देखकर अर्नेस्ट को ये लगने लग गया था कि कहीं ये ग्रेट स्टोन फेस की समानता जो भविष्यवाणी वाला व्यक्ति है वो ये पोएट तो नहीं है कहीं। तो कवि को उसने बताया कि आ, मैं बहुत साल से मतलब पूरे तरीके से ही अपने जीवन में उस भविष्यवाणी के सच होने का इंतज़ार कर रहा हूँ कि कौन होगा वो बुद्धिमान व्यक्ति जो आएगा और वो ग्रेट स्टोन फेस के जैसे चेहरे वाला होगा और मैं उससे मिलना चाहता हूँ, क्योंकि ये ग्रेट स्टोन फेस को अर्नेस्ट ने अपना शिक्षक, अपना दोस्त, अपना साथी सभी तो बनाकर रखा हुआ था। फिर he felt that the poet held the likeness of the great stone face. उनको ऐसा लगा अर्नेस्ट को कि शायद इनका चेहरा ग्रेट स्टोन फेस से मिलता हो। To this the poet faintly smiled and replied that he was not worthy of the likeness. जब पोएट को ये पता चला कि अर्नेस्ट ये तुलना करने की कोशिश कर रहे हैं तो पोएट ने एक हल्की सी मुस्कुराहट दी कि अरे कैसी बातें कर रहे हो, और उन्होंने कहा मैं इस काबिल नहीं हूँ। After having a long conversation with Ernest, the poet was greatly impressed with him. इतनी सारी बातें करने के बाद अर्नेस्ट से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गए थे पोएट, और वो ये उनको ये लगने लग गया था कि कोई व्यक्ति जो इतना बुद्धिमान हो, इतना ज्ञानी हो, वो इतना साधारण और इतना सज्जन व्यक्ति कैसे हो सकता है। उसमें एक रत्ती भर घमंड नहीं है ना, मैं तो कह रही हूँ कि उसमें गर्व भी महसूस नहीं हो रहा है उसको खुद पर कि मैंने अपने जीवन में ये कर लिया है। उसके हिसाब से उसने जीवन में बहुत ही साधारण काम किया है। तो उन्होंने क्या महसूस किया, कवि इसकी जब तुलना करने की कोशिश करी ग्रेट स्टोन फेस से, तो कवि कहते हैं कि मैं उसकी समानता के योग्य नहीं हूँ, मेरा जीवन और मेरे ख्याल मिलते नहीं हैं, भले ही मेरी कविताएं बहुत ही खूबसूरत होती होंगी लेकिन मेरा जीवन उन कविताओं के हिसाब से नहीं चल पाता है। तो अब तो कवि तो बहुत ज़्यादा ही प्रभावित हो गए थे अर्नेस्ट से। At sunset, he accompanied Ernest as the latter was speaking to his neighbors. देखिए फिर से लैटर आया है और ही और अर्नेस्ट आया है, तो अर्नेस्ट के लिए ही ये लैटर का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो सनसेट जब सूरज डूबने लगा, शाम हो रही थी, तो वो अर्नेस्ट के साथ गए अपने आस पड़ोस के लोगों से बात करने के लिए। अर्नेस्ट का ये रोज़ की आदत थी, रोज़ की हैबिट थी कि वो अपने आस पड़ोस के लोगों से जाके मिलता था, उनसे कुछ अच्छी बातें करता था, ज्ञानवर्धक बातें करता था। तो उसमें उसने सोचा आज मैं अपने मेहमान को भी लेके चलता हूँ, पोएट को भी ले चलता हूँ। He spoke very gently to the audience. उन्होंने बहुत ही सुंदर तरीके से अपनी ऑडियंस से बात करी। His workers were powerful as they agreed with his real and deep thoughts. उनके जो वर्कर्स थे, सॉरी उनके जो वर्ड्स थे, सॉरी सॉरी उनके जो वर्ड्स थे, वही मैंने कहा अर्नेस्ट तो किसी के लिए का, कोई काम किसी से करवाता ही नहीं है, अर्नेस्ट तो खुद ही काम करता है। तो उनके जो शब्द थे उनमें दम था, उनकी बात में दम था, और उन्होंने इस रियल और डीप थॉट से लोग उनके अग्री करते थे कि हाँ ये बिल्कुल सत्य बोल रहा है। कई बार ऐसा होता है ना कि कई चीज़ें हमें पता है कि क्या सही है क्या गलत है, लेकिन हम उन्हें खुद से एहसास नहीं कर पाते हैं, उन्हें खुद से नहीं समझ पाते हैं। हमें क्या करने की ज़रूरत है, किसी से सुनने की ज़रूरत है, और बोलने वाले का तरीका भी ऐसा होना चाहिए कि हम वो सुनकर ये मान ले कि हाँ भाई ये बात तो सही कह रहा है। बिल्कुल वो था यहाँ पर, उन्होंने सच्ची और दिल से निकली हुई गहरी बातें, जो एक गहरे ख्याल होते हैं, वो यहाँ लोगों के सामने रख दी।
The people harmonized with life. Harmonized with का मतलब हमने Chapter में भी देखा था, और हार्मोनाइज होने का मतलब होता है एक सा, एक समान होना, मतलब एक साथ चलना। जैसे आप म्यूजिक बजा रहे हैं, आप जैसे ढोल बजा रहे हैं और कोई आपका दोस्त भी है वो भी ढोल बजा रहा है, तो आप आड़ा टेढ़ा कुछ भी कुछ बजाएंगे तो क्या वो एक जैसा सुनाई नहीं देगा, एक लय में सुनाई नहीं देगा। लेकिन अगर आप साथ में बजाएंगे, जैसे स्कूल में मार्च पास्ट होती है तो उसमें जो ड्रम बजता है वो कितने हारमोनी में बजता है, है ना, क्योंकि वो एक साथ बजते हैं सारे ड्रम, इसलिए तो इतना सुंदर सुनाई देता है। बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर लोगों ने अपनी सोच को अर्नेस्ट की सोच के साथ एक साथ किया, उन्होंने हार्मोनाइज किया। Which Ernest had always lived in the valley. उस अर्नेस्ट से उन्होंने एक साथ अपने ख्यालों को आ, समझा कि हाँ ये सही कह रहा है, वो इतने साल से घाटी में जो रह रहा था, तो उनके जो जीवन शैली है वो काफ़ी एक समान थी, इसलिए अर्नेस्ट और वहाँ के लोग इस बात को एक साथ समझ पा रहे थे। तो पोएट और अर्नेस्ट गए भाई एक मीटिंग के लिए, अपने आस पड़ोस के लोगों से मिलने के लिए, और अर्नेस्ट अपने मेहमान को संग लेके चला गया। अर्नेस्ट ने वहाँ पर लोगों से जो बातें करी वो बहुत ही ज्ञानवर्धक बातें थी, जीवनदायी थी, वो बहुत ही सुंदर बातें करी और लोगों ने सहमति भी दी कि हाँ ये बिल्कुल सही कह रहा है, और लोगों को बहुत कुछ सीखने मिला। और ये सीखने मिलने का ये था कि वो लोग अर्नेस्ट में इतना विश्वास रखते थे कि अर्नेस्ट की बातें वाकई में एक बहुत ही सुंदर सलाह की तरह होती हैं, इसीलिए लोग आते थे उनसे बात करने के लिए। और इन सब चीज़ों पे ध्यान कौन दे रहा था? हमारे कवि साहब यहाँ पर ध्यान दे रहे थे अर्नेस्ट की हर चीज़ के ऊपर। It was not late before the poet realized that the man who resembled the great stone face was none other than Ernest himself. मतलब ज़्यादा देर नहीं लगी कवि को ये समझने में कि अर्नेस्ट ही वो व्यक्ति है जो भविष्यवाणी सच करने वाला है। ग्रेट स्टोन फेस की शक्ल अर्नेस्ट से ही मिलती है। He was a noble man with a thoughtful face and had a kind behavior towards everyone. मतलब वो एक अच्छे व्यक्ति तो थे ही, उसके साथ उनके चेहरे पर ही बहुत ज़्यादा ऐसा लगता था कि हाँ वो बहुत ज़्यादा ही सोच समझ कर चलने वाले व्यक्ति हैं। उसके साथ साथ लोगों से बहुत ही दया का व्यवहार रखते थे अर्नेस्ट। तो ये सारी जो गुण है, सारी क्वालिटीज़ जो हैं, ये बिल्कुल फिट बैठ रही है ग्रेट स्टोन फेस के द्वारा बताए गए, मतलब उस भविष्यवाणी के द्वारा बताई गई व्यक्ति की गुण और अर्नेस्ट के गुण बिल्कुल एक जैसे थे। तो पोएट क्या ध्यान दे रहा था कि वो कितने अच्छे से बात कर रहा है लोगों से, कितनी आ, कितना विश्वास है लोगों को इनके ऊपर, लोग कितना सहमति दे रहे हैं अर्नेस्ट की बातों पर। और इसके साथ साथ उन्होंने जब आ, वो चट्टान जो था ग्रेट स्टोन फेस, उसके चारों ओर सफ़ेद बादल घिरते हुए देखे, धुंध घिरती हुई देखी, और उन्होंने अर्नेस्ट का चेहरा देखा तो वो भी बिल्कुल ऐसा लग रहा था क्योंकि अर्नेस्ट के ना, अर्नेस्ट बूढ़ा हो गया था तो उसके सफ़ेद बाल थे, तो बस उन सफ़ेद बालों को वो धुंध समझ के और चेहरा बिल्कुल ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिखने वाला था, तो उनको ज़्यादा देर नहीं लगी ये चीज़ भांपने में कि अर्नेस्ट जो है वो ही ग्रेट स्टोन फेस जैसा दिखता है और वो ही भविष्यवाणी को सच करेगा, क्योंकि उसका व्यवहार इतना सुंदर था सबकी तरह, वो बहुत ही सज्जन व्यक्ति था और बहुत ही दयालु था और नेक व्यक्ति था। तो ये सारे गुण तो बिल्कुल उस भविष्यवाणी के द्वारा बताए गए व्यक्ति से मेल खा रहे थे।
When the poet expressed this in the presence of the audience, जब पोएट ने ऑडियंस के सामने, वहाँ बैठे दर्शकों के सामने ये चीज़ कही कि अर्नेस्ट ही ग्रेट स्टोन फेस की परछाई है, that Ernest was the actual look alike of the great stone face, look alike यानी हम शक्ल है। Everyone present vouched for the poet's keen observation. Vouched मतलब सपोर्ट करना। जैसे कि आपका दोस्त लड़ाई कर रहा है तो वो बोलेगा कि नहीं मैंने ऐसा नहीं किया, तो आप उसका साथ देंगे, हाँ हाँ ये सही बोल रहा है, इसको कहते हैं वाउच करना, ठीक है। तो जहाँ वहाँ बैठे हुए जितने दर्शक थे उन्होंने कवि की इस बात में सहमति दी, हाँ बोला कि हाँ ये सही कह रहा है, अर्नेस्ट तो बिल्कुल ग्रेट स्टोन फेस जैसा दिखता है। Thus the people agreed that the prophecy was finally fulfilled. अब जाके लोगों को लगा कि भविष्यवाणी आखिरकार पूरी हो गई थी, क्योंकि अर्नेस्ट को सब लोग बचपन से जानते थे कि अर्नेस्ट कैसा व्यक्ति था, तो किसी को सवाल करने की ज़रूरत ही नहीं थी कि अर्नेस्ट सही था कि नहीं था। अर्नेस्ट को सब लोगों ने अच्छा व्यक्ति, विद्वान बनते हुए देखा है, लोगों की भलाई करते हुए देखा है, और अब तो उसका चेहरा भी मिलता है। तो पोएट के ये कहने पर सारे दर्शकों ने इस बात पे गौर किया और हामी भी भरी कि हाँ तुम सही कह रहे हो, अर्नेस्ट तो बिल्कुल ग्रेट स्टोन फेस की झलक है। तो ये चीज़ उन्होंने मान ली। However, Ernest was not con- content with this agreement and still hoped that some wiser and better man than himself would arrive. मतलब अर्नेस्ट अभी भी इस चीज़ से कंटेंट नहीं थे। मतलब कंटेंट का मतलब होता है किसी चीज़ से सहमति लेना। आप ये चीज़ में कंफ्यूज ना करें, स्पेलिंग बिल्कुल एक जैसी होती है। कंटेंट को ये दो मतलब होते हैं। जब हम इसको कंटेंट बोलेंगे तो उसका मतलब होता है कि आप बहुत सहमत हैं उस चीज़ से, कंटेंटेड, इसका एक वर्ड बनता है कंटेंटेड, ठीक है। कंटेंटेड का मतलब होता है जैसे आपको बहुत तेज भूख लग रही है, आपने कहा मम्मी मुझे आइसक्रीम खाना है, आइसक्रीम खाना है, मम्मी ने बोला हाँ ठीक है आइसक्रीम खा लो, आप मम्मी ने आपको दो मैजिक कोन दिला दी, अब आपने वो बढ़िया पेट भर के खा ली, तो मम्मी पूछेंगे अब आप कंटेंटेड हो, मतलब अब आप सेटिस्फाइड हो, क्या अब आप खुश हो, तो वो हो जाता है कंटेंट, ठीक है। कंटेंट का मतलब ये होता है। लेकिन जब आप इसे कंटेंट बोलते हो तो कंटेंट का मतलब हो जाता है मैटर, सामान, कोई चीज। आपने बोला कि कंटेंट भेज दो मुझको, तो वो जो कंटेंट होता है उसका मतलब होता है मैटर, सब्सटेंस, कंटेंट, ठीक है। जैसे आपने मैगजीन्स में देखा होगा इंडेक्स में ऊपर लिखा रहता है कंटेंट्स, है ना, वो कंटेंट वाला कंटेंट्स होता है, वो कंटेंट नहीं होता, कंटेंट्स नहीं होता, वो कंटेंट्स होता है, ठीक है। तो ये चीज में कभी कंफ्यूज मत होना, यहाँ कंटेंट नहीं है, यहाँ पे कंटेंट है, जिसका मतलब होता है कि अर्नेस्ट को इस चीज से संतुष्टि नहीं थी।
अर्नेस्ट इस अग्रीमेंट से संतुष्ट नहीं था कि उसको ऐसी आशा थी कि किसी दिन एक बहुत ही विद्वान और समझदार और मुझसे बेहतर व्यक्ति यहाँ आएगा जो कि इस घाटी में आकर bearing a resemblance to the great stone face, जब वो इस घाटी में आएगा तो उसकी शक्ल भी ग्रेट स्टोन फेस से मिलती होगी। और वो तो ये बात मानने को तैयार ही नहीं था कि उसकी स्वयं की शक्ल मिलती है, वो स्वयं कितना अच्छा व्यक्ति है। तो ये कितना ज़्यादा ज़मीन से जुड़ा हुआ व्यक्ति था अर्नेस्ट कि उसको आखिर तक ये विश्वास नहीं था कि मैं उतना भला व्यक्ति नहीं हूँ जो एक इतनी पुरानी और बड़ी भविष्यवाणी को पूर्ण करूँ। उसको ऐसा एहसास था कि एक दिन ज़रूर एक महान व्यक्ति आएगा जो इस भविष्यवाणी को पूरा करेगा। इसका निष्कर्ष, इसका कंक्लूजन क्या निकलता है? The chapter the great stone face part two highlights to the students that the man who was desperately searching for a look-alike of Great Stone Face turned out to be the one who resembled the great mountain. ठीक है कि जो व्यक्ति, जो इंसान था, अर्नेस्ट जो था हमारा प्रोटैगनिस्ट था, वो डेस्परेटली ढूंढ रहा था। डेस्परेटली मतलब उससे सब्र नहीं किया जा रहा था, बेसब्र हो रहा था, ढूंढ रहा था for a look alike of great stone face. Great stone face की शक्ल जैसा दिखने वाला व्यक्ति ढूंढ रहा था और वो खुद ही वो व्यक्ति निकला, है ना। However, he didn't believe other people's words and hoped the man resembling the great stone face would arrive someday. लेकिन उसके बाद भी उसने लोगों की बातों को नहीं माना कि लोग क्या कह रहे हैं, और उसको ऐसा लगा कि मुझसे भी बेहतर एक व्यक्ति आएगा, मुझसे भी ज़्यादा विद्वान, मुझसे भी ज़्यादा समझदार कोई होगा जो आएगा और इस घाटी को और बेहतर बनाएगा, क्योंकि वो ही भविष्यवाणी पूरी करने वाला व्यक्ति होगा। तो हमें इससे सीख ये मिलती है कि आप जिस भी इंसान से प्रेरणा लेते हैं या जिस भी व्यक्ति से प्रेरणा लेते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो इंसान कोई और हो और आपके सामने दिखे, आप उसको जीवन जीते हुए देखें तो ही आप उससे प्रेरणा ले सकें। आपके मन में एक लक्ष्य होना चाहिए। जैसे उसका लक्ष्य था कि क्या होता है दरअसल कि हम जब किसी को आइडियलाइज़ करते हैं, हम जब किसी से प्रेरणा लेते हैं, हम जब किसी के फ़ैन हो जाते हैं, तो हम जब हम दिल से उस इंसान को फॉलो करने लग जाते हैं ना, तो हम उसी की तरह बनने लग जाते हैं। जैसे कि बचपन से अर्नेस्ट ने ग्रेट स्टोन फेस जो था, चट्टान पे जो चेहरा बना था, उसको देखकर हमेशा जैसे वो अपनी माँ से कहता था कि ये कितना खूबसूरत व्यक्ति है, इसकी आंखों में कितनी दया दिख रही है, तो हमेशा की तरह अर्नेस्ट ने उस व्यक्ति में एक सबसे परफेक्ट इंसान को देखा था कि इससे बेहतर इंसान कोई नहीं हो सकता, इसकी आवाज़ अच्छी होगी, इसके चेहरे में कितनी पॉजिटिविटी है, कितना खूबसूरत चेहरा है, है ना, इस चेहरे को देखकर कितना सौम्य स्वभाव निकल कर आता है, उसके साथ साथ पर्सनैलिटी अच्छी होगी, मतलब एक व्यवहार अच्छा होगा, लोगों की भलाई करेगा, बहुत बुद्धिमान होगा, बहुत बड़ा विद्वान होगा। ये सारे जो गुण थे, अच्छे गुण अर्नेस्ट ने उस एक इमेजिनरी व्यक्ति में डाल दिए थे, है ना, अपने काल्पनिक उस व्यक्ति में डाल दिए थे, उस भविष्यवाणी के व्यक्ति में डाल दिए थे कि वो व्यक्ति ऐसा होगा। और ना चाहते हुए या ना सोचे समझे वो खुद ही वो व्यक्ति बन गया जो उसने हमेशा से सोचा था कि मैं उससे मिलना चाहता हूँ। तो कुछ इसी प्रकार की चीज़ हुई है यहाँ इस Chapter में। बहुत ही खूबसूरत Chapter था, बहुत अच्छी सीख दे के गया है हमको। और इसी के साथ हमारी Honeydew पूरी होती है, लेकिन अभी आपको पढ़ना बाकी है इट सो हैपन, जो कि है सप्लीमेंट्री रीडर। और अभी हमने summary देखी है, इसके बाद ncert सॉल्यूशंस भी बचे हैं, जिसके लिए आपको जाना पड़ेगा इंडिया के नंबर वन प्लेटफॉर्म पर, जो कि आपको 100% फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करता है। कहाँ? Magnet Brains पर। टाइप करें गूगल पे जाके magnet brains dot com, website की स्क्रीन ओपन होगी। अपनी, अपना कोर्स सिलेक्ट करें जो कि सीबीएसई Hindi Medium है आपके लिए, और आपकी क्लास जो कि class 8 है। यहाँ पे जाके आपको Honeydew का जो टैब मिलेगा सामान्य अंग्रेजी के लिए, उस पर Click करें ताकि आपके पास Honeydew बुक की सारी यूनिट्स ओपन हो जाएं। सारी यूनिट्स हैं, जब उस यूनिट को ओपन करेंगे तो उसमें दिए हुए Chapter और उसमें दी हुई पोम्स भी आपको मिल जाएंगी। और फिर वीडियो स्टार्ट कर लें अपना, जिस भी वीडियो को आप देखना चाहते हैं। वीडियो पूरा देखिए ताकि डाउट्स क्लियर हों और कोई डाउट्स बचे तो उसे आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अब जो कि आपको यहाँ पे 100% ऑनलाइन फ्री एजुकेशन मिल रहा है 6 से 12 स्टैंडर्ड तक के बच्चों के लिए सारे स्टेट बोर्ड्स के हिसाब से, तो फिर इस वीडियो को लाइक करना बनता है कि नहीं इतनी सारी फैसिलिटीज़ एमिनिटीज़ के साथ। और अगर आपको आगे की वीडियोस की अपडेट्स चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों से इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए थैंक यू।